ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको महाशिवरात्रि का महा उपाय बताने वाला हूँ। आपके मन में कोई भी कामना है, पुत्र की कामना है, धन की कामना है, संतान की कामना है, या कोई भी कार्य आपका नहीं बन पाता है, प्रत्येक कार्य में रुकावट आती है, तो आपको महाशिवरात्रि वाले दिन यह उपाय जरूर करने चाहिए। साथ ही पुत्र संतान प्राप्ति के लिए एक चीज़ का सेवन भी करना है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। महाशिवरात्रि वाले दिन जो व्यक्ति भगवान शिव की पूजा करते हैं उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। सबसे पहला उपाय, आपको पंचामृत से भगवान शिव का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए दूध, दही, शहद, घी, शक्कर इनको मिक्स करके एक लोटे में मिक्स कर लें और इसी लोटे के जल से इसमें गंगा जल मिक्स करके भगवान शिव का अभिषेक करना है। अभिषेक करने से पहले आप अपनी इच्छा बोलेंगे, अपना नाम और गोत्र उच्चारण करेंगे, भगवान का अभिषेक करें। उसके बाद शुद्ध जल से भगवान का अभिषेक करना है, फिर भगवान को भस्मी लगानी है। अब आप भगवान को बेलपत्र, समीपत्र, आग के पत्ते, धतूरे के पत्ते, यह चार प्रकार के पत्ते भगवान को अर्पण करेंगे। उसके बाद धतूरे का फल भगवान शिव को समर्पित करना है। बेलपत्र जो आप लें तो उनकी तीनों पत्तियों पर ओम नमः शिवाय आपको जरूर लिखना है। साथ ही गौरी शंकर, एक पत्ते पर गौरी शंकर और दो पत्ते पर आपको ओम नमः शिवाय लिखना है और यह भगवान शिव को समर्पित कर देना है। आग के पुष्प लेकर के हाथ में लेकर के प्रार्थना बोलें और भगवान शिव को समर्पित कर दें। इससे पुत्र और धन की मनोकामना पूरी होती है, स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। जिनकी शादी में अड़चन आ रही है, अगर वह लड़का या लड़की भगवान शिव को बेलपत्र और आग के पुष्प अर्पण करते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान शिव की प्रिय चीज उनको अर्पण करें। उसके बाद पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके सात परिक्रमा करें और सात बार मोली का धागा वहां पर लपेटें। यह सब करने के बाद में फिर भगवान की मूर्ति के सामने एक गिलास में थोड़ी सी केसर डाल करके भगवान के सामने रख दें और साथ ही केला और बेर ये दो फल भगवान के सामने रखने हैं। फिर ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको एक सौ आठ बार जाप करना है और भगवान से अपनी इच्छा बोलनी है। फिर दूध पी लेना है और केला और बेर खा लेना है। दोस्तों, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। ओम नमः शिवाय।